हेलो साथियों, एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने चैनल SR JAJORIYA पर स्वागत है। देखिए, रोजाना बोले जाने वाली english आप सीख रहे हैं और बहुत सारी आप सीख भी गए हैं। कुछ सेंटेंस ऐसे हैं जिनके अंत में आ, ई, ए आता है। जैसे मैं समझा देता हूं, वह आया, वह गया, उसने खाया, वह आई, वे आए। इस तरह के सेंस में हम यहाँ सब्जेक्ट हमारा जो भी हो, लिखा यहाँ अलग अलग है, लेकिन जो भी सब्जेक्ट होगा यहाँ वर्ब की सेकंड फॉर्म का यूज करेंगे। किस सेंस में होता है, पास्ट में कोई काम हो गया है तब हम वर्ब की सेकंड फॉर्म यूज करते हैं। जैसे वह गया, अब देखिए वह किसी लड़के की बात है, ही का यूज होगा, और गया, गया को english में बोलते हैं गो यानी जाना, गो की सेकंड फॉर्म होती है वेंट, तो ही वेंट यानी वह गया। अब देखिए मैंने बार-बार बताया कि केवल दो ही चीज आपको ध्यान रखनी है, एक तो सब्जेक्ट तो कौन गया, ही यानी वह, और उसने क्या किया यानी गया, तो सेकंड फॉर्म वेंट, तो ही वेंट। इस तरह से आपको सेंटेंस बनाने हैं। उसने खाया, किसी लड़के की बात हो रही है, सी और ईट यानी होता है खाना, ईट की सेकंड फॉर्म होता है एट, सी एट। अगर ये होता उसने खाया किसी मेल यानी लड़के या व्यक्ति के लिए, तब हम लिखते ही एट। वह आया, ही और कम, कम की सेकंड फॉर्म केम, तो ही केम। अगर ऐसे होता वह आई, तब आप लिखते सी केम। रवि खेला, रवि प्लेड, ठीक है, रवि प्लेड, तो रवि और प्ले की सेकंड फॉर्म प्लेड। मैंने लिखा, मैंने यानी आई, और लिखना होता है राइट, राइट की सेकंड फॉर्म होती है रोट, तो आई रोट, मैंने लिखा। तुम दौड़े, तुम यानी यू, और दौड़ना रन, रन की second form ran, you ran. हम हंस, हम हंसे, तो वी, और हंसना होता है लाफ, लाफ की second form laugh, we laugh. Way school गए, वे यानी दे, जाना सेकंड फॉर्म गो की went to school, they went to school, way school गए। हम भूल गए, हम भूल गए, वी फॉरगॉट, फॉरगेट की सेकंड फॉर्म होती है फॉरगॉट यानी भूलना, वी फॉरगॉट।
अगर हम नेगेटिव बात करें इसी प्रकार के शब्दों का तो आपको नॉट use करना पड़ेगा, यानी नहीं। और इस सेंस में यहाँ लिखा अलग अलग है, लेकिन आपका सब्जेक्ट जो भी हो, आप हेल्पिंग वर्ब did का यूज करोगे। ध्यान रखिएगा did के साथ हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। अभी हम सेकंड फॉर्म का यूज कर रहे थे, वो केवल साधारण सेंटेंस में होता है। यदि हमारा सेंटेंस नॉट लगा हुआ है या प्रश्न वाला है तो हम did का यूज करेंगे और उसके साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। जैसे मैंने नहीं खाया तो आई, अब जो भी सब्जेक्ट हो सबके साथ did लगाना है, नहीं के लिए नॉट और खाया यानी इसकी फर्स्ट फॉर्म ईट, तो I did not eat. ध्यान रखिएगा did के साथ हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, यहाँ आपको सेकंड फॉर्म नहीं लगानी है। अगर ऐसा होता मैंने खाया तब लिखते आप आई एट यानी ईट की सेकंड फॉर्म, लेकिन मैंने नहीं खाया तो I did not eat. वह नहीं गया तो ही did not go. अगर ऐसा होता वह गया तो आप क्या लिखते, ही वेंट. गो की सेकंड फॉर्म आती सिंपल में, लेकिन यह नेगेटिव है, नहीं आया है तो आप did का यूज करोगे और उसके साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज करोगे। रानी नहीं खेली तो Rani did not play. Interrogative में क्या करते हैं, जो प्रश्न वाले हैं इसमें आप did पहले लिखोगे, फिर सब्जेक्ट और फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, और लास्ट में आपको जो है क्वेश्चन मार्क लगाना होता है। क्या रानी खेली, तो रानी की बात है, Rani did Rani play, verb की first form did Rani play. क्या तुम गाए, did you sing, did you sing. अब देखिए ये तीन सेंटेंस है, वह खेला सिंपल है, वह नहीं खेला नेगेटिव है, क्या वह खेला इंट्रोगेटिव यानी प्रश्न वाला है, तो वह खेला ही और प्ले की सेकंड फॉर्म प्लेड। वह नहीं खेला did का यूज होगा लेकिन वो आपकी फर्स्ट फॉर्म आएगी, ही did not play. यहां भी इंट्रोगेटिव में did पहले आ जाएगा और सब्जेक्ट फिर वो आपकी फर्स्ट फॉर्म, तो did he play, क्या वह खेला। तो देखिए कॉन्सेप्ट हमारा बहुत सिंपल था। यदि वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें। चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर ले। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, देखते रहिए आपका अपना चैनल SR JAJORIYA. धन्यवाद।